कि अधर देख सकते हैं यह है अपना गाउंवाल अधर और यह है सामने से कुछ इसप्रकार का दिखता है मेरा घर और यह देख सकते हैं पर सन 1972 में बना हुआ है और इस तरफ देख सकते हैं पूरा हरे भरे खेत और इधर है आम के पेड़ और यह है भिरिकनी बाखली इस तरफ तो अभी हम आये हैं पार की बाखली और यहां पर देख सकते हैं यहां पर है अपने राकेस्ता लोगों का घर इस तरफ और यहां पर है अपने रणजिद्दा और रविदा का घर और पल्ली तरफ है अपने आनुपरताप और हरीस का घर और इधर देख सकते हैं, बहुती खुबसूरत मौसम आज हुआ है, यह देख सकते हैं पूरे, पुरानी मोडल के घर, आप मैं दिखाता हूँ अंदर आपको, कि यह किस प्रकार का है, यह ताउजी लोगों का घर, और यह देख सकते हैं, यह है ताउजी लोगों का घर, यह रिसिकेस म और इन में लिपाई होती है तो इधर देख सकते हैं पूरा और ये है चाक वाला घर और इस तरफ देख सकते हैं आपको आज मैं दिखाता हूँ ये पुराने ओल्ड मोडल के घर और इस तरफ देख सकते हैं बहुती बड़ा है यहाँ पर चाक देखने को मिलेगा आपको और यहाँ पर है आमा की फोटो, तो मैं दिखाता हूँ आपको, यहाँ पर है अमारी आमाजी की फोटो, और यह है पूराना, जो घर होते हैं, वो इस प्रकार के होते हैं, इनमें अंदरी अंदर कमरी भी होते हैं, यह देख सकते हैं आप पूरा, यहाँ पर देख सकते हैं, यह स अपने यह रोशन्दा को घर देख सकते हैं हमारा गाउंग ग्राम भरसोली और यह खलदार जहां पर गर्मी के टाइम बहुत ही अत्यधिक भीड़ रहती है यहांपर सामके टाइम और इस तरब बना है पानी के टैंकी और सामने देख सकते हैं बहुती है तिदिक धुन्द लगी है आजकल पहाड़ों में तो यह है चड़ाव आखली और यहाँ पर अपने बालकृष्ण यह देख सकते हैं पानी लिजाते हुए यहाँ से देख सकते हैं अब मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ से देघाड बाजार इस तरफ है देघाड बाजार और अभी धुन्द लगे है उतना कलेटी नहीं आएगी और यह देख सकते हैं यह है देघाड बाजार और यह रोड आती हुवी उपर की ओर और यहाँ पर है भेरुथान मंदिर और देख सकते हैं पूरा आज आस्मान में बादल भी लगे हैं